तो इस वक्त आप देख रहे हैं वोईज़ फैंपी निस चेनल में हूँ आपके साथ ने आई सब करडेट की बात परें संद्र परिवार की नर्जरी नीमच में भार्दे जिंता पार्टी के जुलाग देक्षपवन पार्टी दाने पंचायत वनिकाय चेनल में पार्टी के खिलाफ जाकर चेनल लणने वालों के खिलाफ सक्त कदम उठाना शिरू कर दिया है उन्होंने साफ तोर पर एक अल्टीमेट जारी करते हुए कहा कि गुरुवार श्राम तक सभी उमीदवार अपना समर्थना दिक्रत प्रित्याक्षी को दे देवे नहीं तो प्रदेश संगटन को निर्देश अनुसार अनुशाचन नात्मक कारवाही की ज़ाए वहीं बीजेपी ने जनपत इक्ष को लेकर अपनी किलावन्दी का नार शुरू कर दी है सुत्र की माने तो कंगर्स के परवत्त सिहां लेकर चल रही कैंपनिंग को देखते हुए बीजेपी ने अपने सभी जनपत सदस्य को एक गुप्त स्तान पर बेज़ दिया है सुत्र ने यहां तक बताया कि बीजेपी ने पहले सभी जनपत सदस्य को एक जगा बुलाया और फिर घंटो अपने साथ गाड़ों में बिठा कर तपो भुमी साहिद एक इस्तान पर खाना खिला कर छेवानों में बिठा कर एक गुप्त इस्तान पर बेज़ दिया गरतलव है कि जनपत अद्यक्ष को लेकर नीमच बिजेपी वा कॉंग्रेस में खिचातान देखने को मिल रही है लागों की बाते भी सदस्य को खरिदने की सामने आ रही है ऐसे में बिजेपी का यह कदम सुरक्षात्मक दिखाई दे रहा है वहीं जनकरों के माने तो नीमच जनपत अद्यक्ष में बिजेपी से शार्दा बाई मदनलाल धनगर का नाम सामने आया है साथी कॉंगर्स के बात की जाए तो परवत सिहां भानो प्रताफ सहीत और भी कई नाम सामने आ रहे है ऐसे में बिजेपी ने जो तयारी की है उसमें कितनी सफल होती है ये देखना होगा तो ये तब तक अपडेट लगातार जोयन करी के लिए बने रहे है वोई सफार्दी के साथ